समाज में दलितों ने अपनी हक की लड़ाई के लिए सबसे ज्यादा संघर्ष किया है। उनके संघर्ष की ये लड़ाई 100 या 200 वर्षों से नहीं चल रही, बल्कि 5 सदियों से चली आ रही है। ऐसा कहा जाता है कि दलितों की लड़ाई लड़ने वाले ज्योतिबा फुले ने दलित आंदोलनों का सूत्रपात किया था और इसे समाज की मुख्य धारा से जोड़ने का काम बाबा साहेब डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने किया था। लेकिन आपको जानकर आश्चर्य होगा कि दलित आंदोलनों का सूत्रपात ज्योतिबा फुले के जन्म से कई सौ साल पहले ही शुरू हो गया था। नमस्कार, मैं हूं आपके साथ रीटा और आप देख रहे हैं भीम सेना। आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगी दलितों के ऐसे 5 आंदोलनों के बारे में जिसने दलितों की दशा और दिशा दोनों को बदल कर रख दिया था। वीडियो पसंद आएगी तो लाइक कर लीजिएगा, कमेंट सेक्शन में अपनी राय जरूर दीजिएगा। जातिगत संगठन की दिशा में छत्तीसगढ़ का सतनामी आंदोलन एक अतुलनीय प्रयास था। इस आंदोलन के जन्मदाता 18वीं सदी के गुरु घासीदास बताए जाते हैं, जो चमार जाति से संबंध रखते थे। लगभग 150 साल से भी अधिक समय तक चलने वाला ये सतनामी आंदोलन चमार जाति की सामूहिक प्रगति एवं कुरीतियों पर विजय पाने वाला आंदोलन था। गुरु घासीदास ने लोगों को कई वर्णों में बांटने वाली जाति व्यवस्था का विरोध किया था और अपने अनुयायियों को शराब, तंबाकू, मांस, ऊंट, लाल रंग की सब्जियों से निषेध कर दिया। उन्होंने संदेश दिया कि मानव की एक ही जाति मानव जाति है और मानव का एक ही धर्म है, सतधर्म है। आज भी उनके उपदेश और धार्मिक अनुष्ठान चमार जाति की कुछ सीधी साधी धार्मिक परंपराओं में प्रचलित हैं। हमारी इस लिस्ट का दूसरा आंदोलन है महार आंदोलन। समाज सुधारक गोपाल बाबा वलंगकर और शिवराम जानबा कामले के नेतृत्व में दलितों के अधिकार के लिए ये आंदोलन शुरू हुआ था। उनका मानना था कि दलितों की स्थिति सुधारने के लिए उनका पुलिस और सेना जैसे सरकारी विभागों में भर्ती होना बेहद जरूरी है। वलंगकर ने 1894 में एक याचिका के माध्यम से महाराष्ट्र के महारों को क्षत्रिय घोषित करने और सेना में भर्ती करने की मांग की। शिवराम जानबा कामले ने महारों को जागरूक और संगठित करने के लिए 1904 में सोमवंशीय हित चिंतक मित्र समाज नामक संस्था की स्थापना की। महारों की स्थिति सुधारने के लिए कामले ने भी महारों को पुलिस और सेना में भर्ती किए जाने की मांग की थी। अंततः वलंगकर और कामले की मेहनत रंग लाई और 6 फरवरी 1917 में ब्रिटिश सेना में महारों की भर्ती शुरू हो गई। दलित आंदोलन की इस सूची में तीसरा आंदोलन है इजवा जागरण आंदोलन। मालाबार, कोचिन जैसे इलाकों में इजवा या इलवान एक पारंपरिक अछूत जाति थी जिसके सदस्य नारियल की खेती किया करते थे। नारियल उत्पादों के बाजार में विस्तार के साथ इस जाति में एक अपेक्षाकृत समृद्ध वर्ग का उदय हुआ। इजवा जागरण के प्रमुख नेता श्री नारायण गुरु थे। 20वीं सदी में केरल के इजवा समुदाय के लोगों ने नारायण गुरु से प्रेरित होकर ब्राह्मणों के प्रभुत्व के विरुद्ध संघर्ष करना शुरू किया था। मंदिरों में प्रवेश करने समेत उनकी कई ऐसी मांगे थी जिनका विरोध किया गया था। नारायण गुरु का तत्वज्ञान था मनुष्य के लिए एक जाति, एक धर्म और एक ईश्वर। इजवा जाति के उत्थान के लिए नारायण गुरु ने 1902 में श्री नारायण धर्म परिपालन योगम की स्थापना की। इस संगठन के दो प्रमुख उद्देश्य थे, एक तो अस्पृश्यता को समाप्त करना और दूसरा पूजा, विवाह आदि को सरल बनाना। ये वही नारायण गुरु थे जिनकी सलाह पर गांधी जी ने अपने अखबार नवजीवन का नाम बदलकर हरिजन किया था और दलित जातियों को हरिजन नाम दिया था। इसके अलावा दलितों के उत्थान की लड़ाई के लिए हुआ नाम शूद्र आंदोलन के योगदान को भी भुलाया नहीं जा सकता। 19वीं सदी के अंतिम दशक में बंगाल के चंडाल जाति में पैदा हुए चांद गुरु ने विद्यालय खोलकर अछूतों को शिक्षित किया। 1899 में बंगाल में जाति निर्धारण सभा की स्थापना की गई और चंडालों को नामशूद्र नाम दिया गया। नामशूद्र गरीब अछूत किसान थे जो अंग्रेजों की अपेक्षा अपना शोषण करने वाले उच्च वर्गीय भद्रलोक को ही अपना शत्रु समझा करते थे। 1901 के पश्चात पढ़े लिखे लोगों के एक छोटे से समूह के आह्वान पर एवं कुछ मिशनरियों के प्रोत्साहन से नामशूद्रों की जातिगत समितियां गठित की जाने लगी और नामशूद्र पताका और नामशूद्र हितैषी जैसी पत्रिकाएं प्रकाशित होने लगी थी। इस लिस्ट का पांचवा आंदोलन है नाडार आंदोलन। दरअसल दक्षिणी तमिलनाडु में शनार समाज के लोगों को अछूत माना जाता था। ये वो लोग हुआ करते थे जो ताड़ी निकालने का काम किया करते थे। 19वीं सदी के अंतिम दौर में रामनाड जिले के कस्बों में इस जाति के समृद्ध व्यापारियों के एक समूह का उदय हुआ, जिसने शैक्षिक एवं समाज कल्याण की गतिविधियां चलाने के लिए धन एकत्रित किया और अपने आप को नाडार यानी कि क्षत्रिय घोषित कर ऊंची जाति के रीति रिवाजों और आचार व्यवहार को अपना लिया। इस समूह ने 1910 में नाडार महाजन संगम की स्थापना की, लेकिन इस सांस्कृतिकरण से तिरुनेलवेली के नीची जाति के गछवाहे प्रभावित नहीं हुए। परिणाम ये हुआ कि आज भी उन्हें उनकी पुरानी जाति के अनुसार ही संबोधित किया जाता है, जबकि रामनाड जिले में रहने वाले कई भाई बंधु ने नाडार कहलाने का हक प्राप्त कर लिया है। दलित आंदोलन पर बनी हमारी ये वीडियो आपको कैसी लगी, हमें कमेंट सेक्शन में अपनी राय जरूर दीजिएगा। बने रहिए हमारे साथ। नमस्कार।